चुनाव नस्दीक हैं, ऐसे में सियासी पार्टियों में राजनेति खल चल तेज हो गई है हर सियासी नुमाइंदा अपनी टोटियां सेकने में लगा है शाम, दान, डंड, भेद की रणनिती पर उतर नुमाइंदा अपनी कुरसी बचाना चाता है आपको बता दे, सुले देव भारती समाज पार्टी ने घोसी लोकसभा सीट से उमिदवार के नाम की घोशना की है पार्टी ने ओम प्रकाश राजभर के बेटे अर्विन राजभर को चुनावी मैदान में उता रहा है चुनावी घोशना होते ही अर्विन राजबर के एक बड़े बयान ने यूपी की राजनेतिक फिजाओं में हल सल तेज कर दी है अर्विन ने मवधान सभा सीट से विधायक अबास अंसारी को लेकर बड़ा बयान दिया है अर्विन राजबर ने कह डाला कि चुनाव में अबास अंसारी का पूरा समर्थन हमारे साथ रहेगा बताते मीडिया ने अर्विन से माफिया मुकतार अंसारी और अवजाल अंसारी के कारेकरताओं से समर्थन मिलने पर सवाल किया था जिसे लेकर उन्होंने कहा कि उनके जो भी लोग ओम प्रकाश राजबर जी के विचारों से सहमत होंगे उनका सहयोग मिलेगा साथ ही साथ अर्विन्द राजबर ने कहा कि मैं भारती जनता पार्टी के शीष नेतृत और यूपी के सीएम योगी का धनेवाद करता हूँ उन्होंने घोसी सीट सुलेदेव भारती पार्टी को सौप है अर्विन का कहना है कि घोसी के सभी लोगों ने नरींद्र मोदी को तीसरी बार पीएम बनने का संक्र लिया है साथ ही अर्विन्द राजबर ने यूपी की असी के 80 सीटें जीतने का दावा भी कर डाला है आपको बनाने माफिया मुकतार अंसारी के बेटे अबास अंसारी मौ सदर विधान सभा सीट से विधायक है अबास ने सपा अगट बंधन के दोरान सुलेदेव भारती समाज पार्टी से चुनाव लड़ा था इस दोरान उन्होंने बिजेपी के प्रत्याशी अशोक सिंग को 38 से ज्यादा वोटों से हराया था वहीं मुकतार अंसारी मौ की सदर सीट से विधायक है माफिया ने 2017 में विधान सबा चुनाव में सुभा सपा के महेंडर राजबर को करीब 10 हजार वोटों से हराया था आपको आगे बताते चले 2017 में अबास अंसारी ने गोसी विधान सबा सीट से बेस्पी के टिकेट पर चुनाव लड़ा था शाम, दान, डंड, भेद की रणिती पर उतर नुमाइद अपनी कुरसी बचाना चाता है आपको बता दे सुले देव भारती समाज पार्टी ने गोसी लोगसबा सीट से उमिद्वार के नाम की घोश्टा की है पार्टी ने ओम प्रकाश राजभर के बेटे अर्विन राजभर को चुनावी मैदान में उता रहा है चुनावी घोशना होते ही अर्विन राजभर के एक बड़े बयान ने यूपी की राजनितिक फिजाओं में हल चलते ही इसकर दी है अर्विन ने मौ वधानसभा सीट सिव वधायक अबास अंसारी को लेकर बड़ा बयान दिया है ऐसे ही देश दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे समय डिजिटल विडियो को लाइक करें दोस्तों के साथ शियर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले